Hello, standard seven, subject English grammar. हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन वन ए एमसीक्यूज और हमारी जो पेपर पैटर्न है उसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन है एमसीक्यू का, उसके अगर आप आंसर लिखते हो तो उस क्वेश्चन का नंबर और उसके सामने जो आप आंसर लिखते हो ए बी सी या तो फिर डी, वो आंसर आपको सही से लिखना है। क्वेश्चन नंबर डालना है, ये वाला क्वेश्चन नंबर ये वाला आप सही से डालोगे, फिर आपने कौन सा क्वेश्चन लिखा है वो भी लिखोगे, और उसमें से अगर आप कौन सा आंसर लिखते हो उसका बी है इसमें तो आप बी लिखोगे। इस तरीके से आप आंसर लिखेंगे। क्वेश्चन वन, उसका वन और उसका बी, और उसमें जो है वो गिव्स, उस तरीके से आप आंसर लिखोगे। अगर आपने आंसर लिखने में गलती की, आपको आंसर सही है पर आपने उसका ऑप्शन वो ऐसे गलत लिख दिया तो फिर आपके मार्क्स कट जाएंगे। तो सही से देखकर जिस आंसर के सामने जो ए बी सी डी आ रहा है वही आप लिखोगे। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है write simple present tense of give. इसमें क्या करना है हमको, गिव का सिंपल प्रेजेंट टेंस लिखना है। ये रहा सिंपल प्रेजेंट टेंस। तो कौन सा होता है गिव का सिंपल प्रेजेंट टेंस? गिव्स। तो हम कहाँ टिक करेंगे, जो बी है उसके नीचे ऐसे। उसके बाद second question, select the past tense from the given below. क्या करना है हमको, पास्ट टेंस सिलेक्ट करना है। ए में है राइट, बी में है रिटर्न, रॉट, राइट्स। तो कौन सा है इसमें से पास्ट टेंस? रॉट। क्या है? सी, रोट का सी, तो हम सी के ऊपर ऐसे टिक करेंगे। Third, select the proper noun from the given below. नीचे जो ऑप्शन दिए हैं उसमें से आपको प्रॉपर नाउन वो सिलेक्ट करना है। A woman, B Rohan, C brave and D army. तो इन सब में से अगर हम रोहन अगर ये सिलेक्ट कर रहे हैं तो रोहन से हमको पता चलेगा कि रोहन वो वही लड़का रोहन है ना, तो वो होता है प्रॉपर नाउन। तो बी पे हम टिक करेंगे। उसके बाद है fourth, select the past progressive tense. Past progressive tense नीच, नीचे से कौन से है? A is playing, B was playing, C plays या फिर डी प्लेड। तो क्या करेंगे? पास्ट वॉज वर और प्रोग्रेसिव है तो आईएनजी, तो वॉज वर और आईएनजी कहाँ पे है? बी में, वॉज प्लेइंग, तो हम इसके ऊपर टिक करेंगे। उसके बाद फाइव है select the past perfect tense. Past perfect tense यानी कि क्या आएगा पास्ट में? हैड, है ना, हैड करेंगे। तो ए में है हैड फिनिश्ड, बी में है have finished, सी में है is finishing और डी में है वॉज फिनिशिंग। तो हम क्या करेंगे, कौन सा आप, आपको लग रहा है, जैसे वैसे मैंने टिक किया है तो आपको पता ही होगा कि कौन सा आंसर आएगा, है ना। तो हम क्या करेंगे, हैज have had, वो परफेक्ट टेंस के फॉर्म में है ना, पर इसमें से पास्ट बोला है तो हम करेंगे हैड फिनिश्ड, ठीक है, क्योंकि हेड के साथ हम क्या लिखते हैं, पास्ट पार्टिसिपल, इसलिए फिनिश का फिनिश्ड हो गया, हैड फिनिश्ड। उसके बाद है six question, what is the opposite of float. इधर हमको ऑपोजिट लिखना है फ्लोट का, तो हॉट, सिंक, वाइस या पेइंग का ऑपोजिट क्या होता है? Sink. Seven, choose the correct short form answer of may I come in. तो उसके ऑप्शन है yes it was, no I don't, yes you may, none of above. तो क्या लिखेंगे हम इसमें से? सी वाला, yes you may. Eight, water has no dash. तो क्या लिखेंगे डैश में, कौन सा वाला आएगा? वाटर हैज नो टेस्ट, है ना, वाटर का कोई भी टेस्ट नहीं होता है। तो कौन सा स्पेलिंग? ए में test, B toss, C test और डी टाइस। तो क्या लिखेंगे? टेस्ट लिखेंगे हम। इसमें दो टेस्ट है तो आपको इधर T A S T E C उसके ऊपर हम टिक करेंगे।
उसके बाद nine select the correct opposite of beauty इसमें भी ऑपोजिट लिखना है ब्यूटी का। तो ब्यूटी का ऑपोजिट क्या होता है? अगली। तो बी के ऊपर हम टिक करेंगे और आप ये सारे जो टिक किए हुए आंसर है वो आपको तो लिखने हैं। तो आप वो लिखेंगे। Ten dash is the best policy. A truth, B honesty, C kindness, D none of above. तो कौन सा आएगा? ऑनेस्टी। तो हम आंसर में क्या लिखेंगे? Honesty. Eleven choose the correct sentence of apostrophe. तो नीचे जो आपके सामने ए बी सी डी में ऑप्शन दिए हैं, उसमें से बी वाला जो ऑप्शन है वो सही है, जिसके ऊपर हम करेंगे टिक और आप लिखोगे आंसर। ठीक है, आपको तो टिक नहीं करना है, आपको लिखना है। तो सही क्वेश्चन नंबर और उसके सामने सही ऑप्शन लिखना है। Twelve choose the correct opposite pair. आपको जो सही ऑपोजिट पेयर है वो चूज करनी है। तो इसमें से कौन सी है? Expands, contracts, hot, heat, birth, born, none of above. Hot, heat दोनों गर्म, बर्थ, बॉर्न दोनों बर्थ के बारे में, नन ऑफ अबव कोई भी नहीं, या फिर एक्सपांड्स, कॉन्ट्रैक्ट्स। तो हम क्या लिखेंगे? ए वाला। उसके बाद thirteen, it is a crime to dash food. तो वेस्ट, गुड, वेस्ट या फिर लास्ट वाला वेस्ट। ये सी वाला भी वेस्ट है, लास्ट वाला भी वेस्ट है, है ना। सी वाला जो है वो डायरेक्शन को दिखाता है और लास्ट वाला जो वेस्ट है वो पता ही होगा, वेस्ट नहीं करना है, फूड को वेस्ट नहीं करना, तो फूड वेस्ट करना क्राइम है, है ना। तो हम लिखेंगे इधर D. Fourteen, choose the wrong opposite pair. इधर आपको जो रॉन्ग ऑपोजिट पेयर है वो लिखनी है। Virtue vice, pleasure pain, expensive costly और मॉडर्न एंशियंट। तो कौन सी इसमें से रॉन्ग है? तो एक्सपेंसिव एंड कॉस्टली, ये वाली पेयर रॉन्ग है। एक्सपेंसिव महंगा और कॉस्टली भी महंगा, तो ऑपोजिट में ये दोनों एक जैसा नहीं आता ना, एक्सपेंसिव और कॉस्टली, तो वो हम लिखेंगे। और लास्ट है Did Rana Sanga rule over Mewar? नीचे से कौन सा आंसर सही आएगा इसमें? Yes he was, no he was, yes he did या नन ऑफ अबव, कौन सा आएगा? यस he did. तो इस तरीके से आप जब आंसर लिखोगे तो जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर भी सही डालना है और उस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो option A B C D वो भी आपको सही से चेक करके लिखना है। Okay, thank you students.